नमस्कार दोस्तों, पेनी स्टॉक की इस सीरीज में आप सभी का हार्दिक अभिनंदन करता हूं। दोस्तों आज हम लोग देखने वाले तीन ऐसे स्टॉक जो अपर सर्किट जो है उनका खुला हुआ है और आज की डेट में दोस्तों इसी इसमें हम लोगों ने एक बहुत अच्छा प्रॉफिट अर्न किया हुआ है। सो दोस्तों ये जो दिख रहा है आपको ये है मेरा TELEGRAM CHANNEL और यहाँ पर आप देख सकते हैं जो सबसे पहला कंपनी है इन्वेंचर। जी हाँ दोस्तों, इन्वेंचर को हम लोगों ने मॉर्निंग में ही पकड़ा हुआ था और यहाँ पर देखिए एक आ, हमारे सब्सक्राइबर हैं, उन्होंने आठ हज़ार का प्रॉफिट बुक किया और दूसरे सब्सक्राइबर ने चार हज़ार चार सौ। सो दोस्तों थर्टी फर्स्ट वाली पार्टी तो जम गई, उसके बाद भी बहुत सारे ऐसे जैसे मारुति को हम लोगों ने बाई किया था, मारुति का सी का कॉल था दोस्तों। मारुति तो क्या भयंकर आज उसने अपनी स्पीड दिखाई कि हाँ कितनी स्पीड से जा सकती है। तो यहाँ पर आज हम लोगों ने मारुति में बहुत बढ़िया प्रॉफिट बुक किया। दोस्तों अगर हम बात करें सबसे पहले फंडामेंटल स्टॉक की अगर हम लोग बात करें तो पता नहीं आपने मॉर्निंग वाली वीडियो देखे कि नहीं देखे दोस्तों। अगर आप मॉर्निंग देखिए दोस्तों, अगर आप पेनी स्टॉक में काम करते हैं ना तो मॉर्निंग वाली वीडियो देख लीजिएगा, नहीं तो दोस्तों आपको पछताने के सिवा कुछ भी नहीं दिखेगा। क्यों देखना है मॉर्निंग वाली वीडियो? सबसे सवाल, सबसे पहले सवाल ये उठता है, देखना इसलिए है क्योंकि यहां पर मैंने एएसएम और जीएसएम को, जी हां दोस्तों एएसएम और जीएसएम को कवर, कवर किया हुआ है। क्योंकि अगर आप पेनी स्टॉक में काम कर रहे हैं और मान लीजिए दस पैसे, बीस पैसे, पच्चीस पैसे, पचास पैसे वाला स्टॉक आपने खरीद लिया और आपको पता ही नहीं कि वो एएसएम के स्टेज वन टू थ्री में है या जीएसएम में आ गया है। एएसएम क्या होता है, जहां पर सेबी किस तरह से एएसएम को एएसएम पर रिस्ट्रिक्शन लगा करके रखती है, वहीं सेबी किस तरह से जीएसएम वाले स्टॉक को रिस्ट्रिक्शन लगा करके रखती रखी हुई है। और आप गलती से बाई करके आप, आप तो ये इंतजार कर रहे हो कब इसका टारगेट आएगा, कब इसका टारगेट आएगा, और आपको पता ही नहीं कि एएसएम क्या है और जीएसएम क्या है। सो इसीलिए इसीलिए दोस्तों ये मॉर्निंग वाली वीडियो सात घंटा पहले मैंने अपलोड किया हुआ था, ऑलमोस्ट छह से सात हजार लोगों ने देख लिया हुआ है। अगर छह से सात हजार लोगों को अब ये पता चल जाएगा कि कोई भी अगर आपको ये कहे कि इस स्टॉक को पेनी स्टॉक तीस पैसा, बीस पैसा, पांच पैसे वाले को बाई कर लो, आप सबसे पहले उसका एएसएम और जीएसएम चेक करोगे, उसके बाद ही उसको बाई करने बाई करोगे। सो दोस्तों सबसे पहले हम लोग बात करेंगे एडवेंचर सॉरी इन्वेंचर की बात करें तो तीन रुपया चौवन पैसे पर इसका है अपर सर्किट। और मैंने यहां पर बोला हुआ था अपने TELEGRAM CHANNEL पे, क्योंकि मुझे पता था, देखिए यहां पर यहां पर ये एक प्राइस एक्शन है, दूसरा प्राइस एक्शन यहां पर है और तीसरा प्राइस एक्शन यहां पर है। तो प्राइस एक्शन के हिसाब से यहां पर प्राइस एक्शन के हिसाब से हम अगर यहां पर रेजिस्टेंस लगाते हैं, एक अगर रेजिस्टेंस लगाते हैं तो दिख रहा है कि इसी प्राइस पर आकर के ये कहीं ना कहीं यहां पर देखिए, ये कहीं ना कहीं अब क्लोजिंग देने की कोशिश कर रहा है। अभी भी टारगेट I mean time हो रहा है, कितना हो रहा है, दो बजकर के अड़तीस मिनट। तो देखते हैं कि शाम होते होते इसमें अपर सर्किट नहीं लगता, लगता है कि नहीं लगता है। अगर अपर सर्किट नहीं लगता है तो दोस्तों इसमें आपको स्ट्रैटेजी बनानी पड़ेगी। स्ट्रैटेजी वो इस तरह की स्ट्रैटेजी की थोड़ा सा समझ लीजिएगा, तब आपको चीजें यहां पर पूरी की पूरी क्लियर हो जाएगी। देखिए स्ट्रैटेजी आपको ये बनानी है कि ये अभी हमने बात किया था कि यहां पर एक हमारे पास रेजिस्टेंस है, ठीक है, और तीन रुपया बात करें इसका अपर सर्किट अगर, ठीक है, अपर सर्किट अगर सीकेटी की बात करें तो तीन रुपया कितना पैसा है, चौवन पैसे का अपर सर्किट है। अगर नहीं लगता है तो फिर हमें इस लेवल पर एक लाइन लगा करके रखनी है और ये हो जाएगा सपोर्ट और यहां पर है आपके पास रेजिस्टेंस, ठीक है, सपोर्ट और रेजिस्टेंस। अब सपोर्ट और रेजिस्टेंस के बीच में जो प्राइस हमें निकल करके आ रहा है वो है तीन रुपया। अगर आप, अगर आज ये सर्किट नहीं लगता है तो हो सकता है कल के दिन आपको ये फंसा दे, थोड़ा सा नीचे आ सकता है। अगर नीचे आता है दोस्तों, अगर नीचे आता है तो आपको इसे तीन रुपया और फिर ढाई रुपये के बीच में फिर से ये अपॉर्चुनिटी देगा बाई करने के लिए। अगर ये अपर सर्किट लगता है तो जाहिर सी बात है कल से ये अपर सर्किट ऊपर की साइड में लगता चला जाएगा। और टारगेट की अगर हम बात करें तो टारगेट हम लोग कहां से देखेंगे, इसका सबसे पहले टारगेट देखने से पहले क्या करेंगे कि एक बार थोड़ा सा हम लोग फंडामेंटल पर आ जाते हैं और फंडामेंटल में देख लेते हैं कि फंडामेंटल क्या है। सो मार्केट कैप आपको यहां पर दिख रहा होगा 244 करोड़ की कंपनी और आरओसी और आरओई। अब ये दो चीजें क्या है, return on capital employment and return on equity, ये दोनों क्या है बाद में अगर आप मुझे फॉलो करते हैं ना तो मैं आपको धीरे धीरे सब कुछ बता दूंगा, वो कुछ भी ऐसे सीक्रेट नहीं रखूंगा जो आपको पता ना हो, सारा कुछ मैं बता दूंगा। और आप और भी वीडियो देख लीजिए, अगर आपको वो चीज़ें ना इस तरह से कॉम्प्लिकेटेड बताई जाती है ताकि वो दिमाग में नहीं घुसता है। और जिस तरह से हम लोग फंडामेंटल बताते हैं, आपने एक बार देख लेना, जिंदगी भर कभी नहीं भूलोगे कि Penny baba ने क्या बोला था। सो दोस्तों अगर हम बात करें यहां पर देखिएगा डेप्थ कितना है चौंतीस, रिजर्व कितना है 101 करोड़ का रिजर्व है इस कंपनी के पास। अब ये कंपनी नहीं भागेगी तो कौन सी कंपनी भागेगी, है एएसएम और जीएसएम वाली कंपनी भागेगी क्या? आप अगर प्राइस के ऊपर जाते हो कि 10 पैसा 5 पैसा 25 पैसे का बता दो और अगर आप फंसे ही रह जाओ तो फायदा क्या? उससे अच्छा कि हम एक डेढ़ रुपये वाले दो रुपये वाले स्टॉक को पकड़ करके प्रॉफिट ले लें, है ना। तो यहां पर सेफ तरीके से आना है। प्रमोटर होल्डिंग का स्टेक ठीक ठाक है दोस्तों। बुक वैल्यू की हम यहां पर जो इंपॉर्टेंट है इस कंपनी को वैल्यूएशन करने जा रहे थे बुक वैल्यू के हिसाब से। बुक वैल्यू कहां पर है, दो रुपये बीस पैसे का बुक वैल्यू और दो रुपये नब्बे पैसा चल रहा है, अराउंड तीन रुपये के पास चल रहा है। तो दो चौको आठ, अगर चार गुना ये भागती है तो आठ रुपये और पांच गुना भागती है तो दो पच्चीस दस। तो सबसे पहला जो हमारा इसमें टारगेट निकल करके आ रहा है वो टारगेट अराउंड हम लोग कहां पर लगाएंगे, अराउंड लगा लेते हैं दस रुपये के पास। तो सबसे पहला जो टारगेट होगा फ्रेंड्स, आपको वो टारगेट चार्ट के ऊपर लगाना है कितने का, यहां पर मैं एक मार्क कर लेता हूं ताकि जब इसके ऊपर जाएगा तो फिर हम लोग ऑल टाइम हाई के पास चार रुपये सत्तर पैसे का पहला टारगेट, तीन रुपये पैंतालीस अभी, तीन रुपये पैंतालीस पैसा अभी भी चल रहा है, ट्राई कर रहा है। यहाँ पे देखिए पंद्रह मिनट के चार्ट पर अगर मैं आऊं तो आप देखिए ट्राई कर रहा है इसको ब्रेक करने के लिए। जैसे ही ये ब्रेक किया ना, जैसे ही यहां से ब्रेक हुआ, देखिए किस तरह से फ्लक्चुएट कर, कर रहा है प्राइस। जैसे ही ब्रेक हुआ तीन रुपये चौवन पैसे पे गया तो आपको लग जाएगा ये। हालांकि तीन रुपये पचास पैसे टच करके आया, लेकिन चार पैसे से सर्किट रुका हुआ है। अब सर्किट अगर लग जाए तब तो बहुत बड़ी बात, अगर नहीं लगता है और आप इस वीडियो को देखेंगे तो कल के लिए आप इस कंपनी में स्ट्रैटेजी लगा सकते हैं। सो दोस्तों ये तो हो गया हमारा पहला कंपनी। आइए अब हम अपने दूसरे कंपनी जिसका फंडामेंटल तगड़ा रहेगा उसी को देखेंगे, बाकी कंपनियों को हम लोग इग्नोर करेंगे। तो जो दूसरा कंपनी है दोस्तों उसका यहां पर देखिएगा, इस कंपनी का नाम है श्री हविसा हॉस्पिटैलिटी। तो इसमें इसका प्राइस भी दो रुपया पचास पैसा चल रहा है। ये कहां तक जाएगा? अच्छा, अगर आप कप वाला स्ट्रैटेजी जानते हैं तो आपको पता होगा कि इसका पैटर्न किस तरह से बना हुआ है। कप आपको पता होगा कि कप इसी तरह से रहता है और बाद में आकर के यहां पर एक हैंडल बनता है। तो दोस्तों अगर आप कप वाले पर जाओगे तो यहां पर आप देखोगे कि इस तरह से इस कंपनी ने यहां पर कप वाला पैटर्न बनाया हुआ है। अब धीरे धीरे यहां पर बनाएगा हैंडल, और हैंडल बना करके जिस दिन ये ब्रेकआउट ऊपर की साइड में किया ना, तो उस दिन बहुत ज़्यादा चांसेस होंगे इस कंपनी को ऊपर जाने के लिए। तो फिलहाल क्या करना है हमें, फिलहाल ये देखना है कि ये हमारे पास एक रेजिस्टेंस है, ब्रेक होता है तो ऊपर की साइड में हमारा टारगेट कहां पर होगा, इसको थोड़ा सा हम लोग फंडामेंटल पर एक बार देख लेते हैं। तो दोस्तों किसी भी कंपनी में एंट्री करने से पहले एएसएम और जीएसएम को देखना ना भूलिएगा। एएसएम और जीएसएम अगर आपको नहीं पता है कैसे देखते हैं, मॉर्निंग वाली वीडियो को जरूर देखिएगा और इसमें मैंने पूरा डिटेल में कवर किया हुआ है। हालांकि 30 मिनट की वीडियो है, ऐसा नहीं है कि छोटा मोटा वीडियो। जब भी आप किसी चीज को डीपली बताने जाओगे तो वीडियो तो बड़ी बनी ही बनेगी ही बनेगी। और जिन लोगों ने मतलब 6000 लोगों ने देख लिया हुआ है, आज के बाद से कभी भी किसी भी स्टॉक में घुसने से पहले एएसएम और जीएसएम को जरूर देखेंगे। सो दोस्तों अब हम बात कर रहे थे श्री हविसा हॉस्पिटल हॉस्पिटैलिटी की। तो यहां पर सबसे पहले हमें देखना क्या है कि मार्केट कैप कैसा है। सैंतीस करोड़ का मार्केट कैप इसका। वहीं अगर बात करें डेप्थ, डेप्थ बिल्कुल कम है। रिजर्व की बात करें तो इस कंपनी ने अभी तक कमा करके रिजर्व में पैसे नहीं रखा हुआ है। बुक वैल्यू की बात करें तो अराउंड सवा रुपये का बुक वैल्यू है, एक रुपये अट्ठाईस पैसे का। और अपने बुक वैल्यू से कहां पर चल रहा है ये कंपनी, कहां पर चल रहा है, अराउंड उसके पास ही चल रहा है। ओके दोस्तों, यहां पर प्रमोटर होल्डिंग का स्टेक चौंतीस परसेंट तक का स्टेक है। और अगर मैं थोड़ा सा इसे और डीप में देख लेता हूं तो इन्वेस्टर वाले कॉलम पर जाइएगा तो देखिएगा स्टार्टिंग स्टार्टिंग मतलब स्टार्टिंग से ही इस कंपनी के जो प्रोमोटर का स्टेक है वो स्टैटिक है। हालांकि दिसंबर 2020 से 2021 के बीच में थोड़ा सा कम हुआ है, ठीक है दोस्तों। और इस कंपनी में ये देखिए किस तरह से डीआईस यहाँ पर हुआ करते थे, लेकिन डीआईस अभी कम है। लेकिन पब्लिक में कौन, कौन से ऐसे लोग हैं जो घुसे हुए पब्लिक में, कहीं अंबानी जी तो नहीं घुसे हुए, तो यहाँ पर कोई नहीं है दोस्तों। इसी तरह से आपको देखना है कि राकेश झुनझुनवाला, अंबानी जी कौन कौन से स्टॉक में घुसे हुए हैं। आप जैसे ही यहाँ पर घुसेंगे, क्लिक करेंगे तो आपको मालूम पड़ जाएगा। तो मोटा मोटी अगर हम लोग देखें तो इसका बुक वैल्यू के पास ही है और इसका अगर हम लोग टारगेट निकाल लें डेढ़ रुपये के हिसाब से, डेढ़ दूना तीन, डेढ़ साढ़े चार, डेढ़ छः, तो आने वाले दिनों में ये आपको कम से कम टारगेट कहाँ तक दिखाएगा। पहले हम लोग इसका टारगेट अब देखिएगा दोस्तों किस तरह से ये कंपनी आपको दिखा देता हूं। ये भी कंपनी 35 पैसे का हुआ करती थी, कंसल्टेट कर रही थी, ऊपर क्यों भागी, ऊपर क्यों भागी आखिर ये कंपनी? चलिए मैं आपको दिखाता हूं क्यों भागी ये कंपनी। अगर आपको थोड़ा सा भी डाउट हो तो आपको क्या करना है, इस कंपनी का नाम यहां पर कॉपी करना है, आना है बीएसई के वेबसाइट पर, और बीएसई के वेबसाइट पर आप जैसे ही यहां पर सर्च करेंगे तो आपको यहां पर आ जाएगा इस कंपनी का डेटा। और जैसे ही डेटा आएगा तो आपको यहां पर दिखेगा कि ना तो ये कंपनी एएसएम में है और ना ही जीएसएम में। अब एएसएम क्या होता है, एडिशनल सर्विलेंस मेजर, और दूसरा जीएसएम क्या होता है, ग्रेडेड सर्विलेंस मेजर। जी हाँ दोस्तों, एडिशनल सर्विलेंस मेजर में बहुत सारी कुछ है, पहले वाले वीडियो में पोस्ट कर दिया हूं। और ग्रेडेड सर्विलेंस मेजर वाले में क्या है, ऐसे कोई स्टॉक मिल जाए तो उसको एकदम इग्नोर कर देना, टच भी नहीं करना है। तो Shri Havisa hospitality, hospitality and infrastructure limited, इसीलिए ये भागी हुई क्योंकि इसका फंडामेंटल ठीक है, ठीक है, ये खराब नहीं है कंपनी। तो सबसे पहले चलिए इसका हम लोग टारगेट एक बार चार का सेट करते हैं। देखिए दोस्तों थंबनेल पे मत जाइएगा, थंबनेल के हिसाब से मतलब, अ, होता है ना कि इसका, अ, टारगेट इतना उतना, लेकिन जो रियलिटी है आप जब वीडियो में घुसेंगे पूरी क्वालिटी आपको इस वीडियो में मिलेगी। हाँ, अगर आप क्वालिटी के साथ देखते हैं तो दोस्तों होता क्या है, जब दो चीजें होती हैं, या तो अगर कोई एक अच्छा बंदा है वो ज्ञान दे रहा हो ना, तो, अ, अ, कुछ लोगों को ऐसे लगता है कि ये, अ, अपने अपने सोचने का नजरिया होता है। अगर आपको मतलब किसी से ज्ञान लेना है तो आप ये नहीं देखोगे कि बंदा कैसा है, उसका एटीट्यूड कैसा है, उससे आपको मतलब नहीं होना चाहिए। आपको मतलब ये होना चाहिए कि अगर वो बता रहा है तो सही बता रहा है या गलत बता रहा है। अगर सही बता रहा है एकदम कान खोल करके सुनिए आप उसको। लेकिन दूसरे टाइप के लोग ये होते हैं कि जो उनको थोड़ा बहुत नॉलेज होता है ना, तो उस नॉलेज से जब कोई ज़्यादा नॉलेज देता है तो उनको ऐसा लगता है कि यार ये ये कौन आ गया भाई, अब तक तो मैं ही था और मेरे से ऊपर ये कैसे आ गया। तो वो उसके बारे में अनाप शनाप कह करके मतलब उसको डीमोटिवेट करने की कोशिश करते हैं। और मैं ये ट्राई करता हूं कि सबको मोटिवेट करूं, ठीक है। और आप भी दोस्तों अगर मुझे मोटिवेट करना चाहते हैं कमेंट बॉक्स में प्लीज़ एक बार लिखिएगा फंडामेंटल कैसा लगता है, कंपनी को किस तरह से, जिस तरह से बताता हूं, जिस तरह से चार्ट को एनालिसिस करने के लिए बताता हूं, ये सब कैसा लगता है। एक बार आप भी मुझे भी अगर मोटिवेट करते रहेंगे ना दोस्तों, विश्वास मानिए एक दिन के लिए नहीं, हम लोग हमारी एक फैमिली बन चुकी है और इस फैमिली को लेकर के हम लोगों को बहुत दूर तक चलना है। और ये share market एक दिन का नहीं है, ये सालों साल चलता रहेगा। इसमें कहाँ कब कैसे क्या करना है वो सारे कुछ हम लोग बहुत बारीकी से ट्रैक करते हैं, तो देखेंगे। दोस्तों एक चीज याद रखिएगा कि वीडियो मेरी बड़ी बनती है, अगर आपको स्पीड में देखना है तो, तो यूट्यूब में ना स्पीड चेंज करने के लिए ऑप्शन है, आप स्पीड चेंज करिए, मात्र अगर 10 मिनट की वीडियो हो तो आपको 3 मिनट में वो वीडियो देख लेंगे और पूरा का पूरा आपको पूरा मतलब स्किप करने की जरूरत भी नहीं पड़ेगी और सब कुछ आपको 10 मिनट की जगह 3 से 4 मिनट में आप देख लेंगे। तो वो स्पीड आप चेंज करके भी देख सकते हैं। सो ये हो गया हमारा दूसरा कंपनी। अब हम बात करेंगे अपने तीसरी कंपनी में। तो तीसरा कंपनी का नाम है दोस्तों, आ, तीसरा कंपनी का नाम यहां पर है सेतु बंधन इंफ्रास्ट्रक्चर। जी हां दोस्तों, सेतु बंधन इंफ्रास्ट्रक्चर लिमिटेड की अगर हम बात करें तो इस कंपनी को सबसे पहले सबसे पहले हमें क्या करना है, इस कंपनी का यहां पर हमें देखना है डेटा। तो डेटा में हमें यह दिख रहा है कि मार्केट कैप 31 करोड़ का, इन्वेंचर और श्री हबीसा हम लोगों ने देख लिया, सेतु बंधन तीसरी कंपनी है अगर मैं राइट हो तो, डेप्थ 78 करोड़ और इसके पास पैसे हैं इसे रिटर्न देने के लिए, तो ये 37। बुक वैल्यू के हिसाब से इस कंपनी को देखें तो बुक वैल्यू 4 है और करंट मार्केट प्राइस की देखें तो दो रुपया अस्सी पैसा है। जी हाँ दोस्तों, ये हो गया प्लेजिंग इस कंपनी में है नहीं। बात करें प्रमोटर का स्टेक 27 के पास है। आपको क्या करना है, इस कंपनी को एक बार क्या देखना है, एएसएम और जीएसएम एक बार जब तक देखेंगे नहीं तब तक आगे बढ़ना नहीं है। अगर आपको एएसएम दिख गया तो कंपनी के साथ क्या करना है, जीएसएम दिख गया तो कंपनी के साथ क्या करना है, वो आपको डिपेंड करना है। और अगर आप मुझे कहाँ गया भाई, अगर आप मुझे फॉलो करते हैं, एक मिनट दीजिएगा, कॉपी चार्ट के ऊपर आ गया, सेतु इंफ्रा, ये देखिए, ये देखिए, ये देखिए, इसका वीडियो भी बना था ऑलमोस्ट, या रेजिस्टेंस और सपोर्ट है। तो दोस्तों ये कंपनी निकल चुकी है और इसका टारगेट हम लोगों ने कहां पर सेट किया हुआ था, इसका टारगेट जस्ट इसके हिसाब से अभी मैं एएसएम और जीएसएम देख लेते हैं एक बार। चार का है, अम, चार का है बुक वैल्यू, तो चार चौको सोलह, तो सिक्सटीन पर टारगेट लगाइए और सिक्सटीन पर टारगेट लगाने के बाद से यहां पर मैं करूंगा पेस्ट और जी हाँ, यहां पर आपको दिख रहा होगा ना तो ये कंपनी एसएम है ना तो ये कंपनी जीएसएम में है। अगर जीएसएम में है तो क्या करना है, एएसएम में क्या करना है, मॉर्निंग वाली वीडियो देखेंगे ना यहां पर तो आपको पूरा दिमाग खुल जाएगा दोस्तों। सो विश्वास के साथ कहता हूं, अगर आप ये वीडियो देख लें तो आप जितने पेन स्टॉक मिलते हैं सबसे पहले आप यही काम करेंगे एंट्री करने के पहले कि एसएम में है कि नहीं है, जीएसएम में है तो क्या करना है। दोस्तों इसी के साथ विदा लेता हूं और इसका टारगेट जो है, पहला टारगेट हम लोग चार चौका सोलह के हिसाब से लगाएं तो एज ए स्विंग ट्रेडर हम लोग क्या करेंगे, सबसे पहले आठ का लगाते हैं और जिस दिन ये आठ का जाएगा उस दिन हम लोग आए जाएंगे आ, मतलब नेक्स्ट टारगेट के लिए। और बीच में कुछ भी अपडेट होता है दोस्तों तो मैं आपको इस कंपनी के बारे में अपडेट करते रहूंगा। सो फ्रेंड्स इसी के साथ विदा लूंगा और वीडियो अच्छी लगे प्लीज़ लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, क्योंकि लाइक आप लोग इतना करते हैं दोस्तों दिल खुश हो जाता है और इसीलिए मैं आपके लिए अच्छी से अच्छी क्वालिटी की कंपनी और अच्छी से अच्छी क्वालिटी का फंडामेंटल समझाने की कोशिश करता हूं। चलिए दोस्तों विदा लेता हूं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट multibagger penny stocks के साथ।